Hello students, welcome to my YouTube channel Aim on Target. तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं हिंदी का मॉडल पेपर नंबर पाँच। ठीक है, एक से लेकर चार तक मॉडल पेपर हिंदी का अपलोड हो चुका है, जिसमें पचास एमसीक्यू हमारे चैनल के द्वारा आपको फ्री में प्रोवाइड किया गया है। साथ ही मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि हमारे इस चैनल पे क्लास नाइन वालों के लिए दो दो मॉडल पेपर, क्लास टेंथ वालों के लिए पाँच मॉडल पेपर और क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए भी पाँच मॉडल पेपर बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो अगर आप अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़कर एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ओके, और आप हमारे official group aim on target वाले में भी ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ओके, और ये जो मॉडल पेपर है इसके अलावे, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिएगा, इसके अलावे आपको मैं बता दूं कि अंग्रेजी का, विज्ञान का यानी साइंस का और सोशल साइंस का, उसके बाद ये जो हिंदी है ये, और इसके बाद संस्कृत, ओके, संस्कृत और इसके बाद मैथ, इन सभी विषय का पांच पांच मॉडल पेपर मेरे द्वारा आपको फ्री में प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़कर एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो आइए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें सभी एमसीक्यू होंगे। ओके, और जो स्ट्रेटजी है मैं बता दूं आपको, जो हिंदी का मॉडल पेपर होता है वो तीन हिस्सों में बटा होगा आपका, कहानी, कविता और व्याकरण। ठीक है, ये सौ एमसीक्यू आएंगे, जिसमें से आपको करना कितना है, मात्र पचास करना है। तो घबराना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पांच मॉडल पेपर के माध्यम से मैं आपको ढाई सौ तो इसी तरह करा दिया और सौ एमसीक्यू मैंने ऑफिशियल मॉडल पेपर के द्वारा करवाया है। तो आपको तीन सौ पचास एमसीक्यू में से मात्र पचास क्वेश्चन ही परीक्षा में करना है। तो आप अच्छी से तैयारी करते रहिए, जहां कोई समस्या हो आप हमको कमेंट में बताइए। आइए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, नाखून क्यों बढ़ते हैं के निबंधकार कौन है? गुलाब राय, शांतिप्रिय द्विवेदी, प्रताप नारायण मिश्र या आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसके कौन है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। कहानी जितना भी है उसके लेखक के नाम आपको याद कर लेना है। पाँच, चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे आपको देखने को मिल जाएंगे। साथ ही जो कविता है उसके कवि के नाम। ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निर्मला कौन थी? कहानीकार की नौकरानी, कहानीकार की बहन, कहानीकार की पत्नी या कहानीकार की मौसी?
तो कौन थी भाई? तो कहानीकार की पत्नी थी। ओके, और इस एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप इन सभी चैप्टर का, सभी पाठ का एमसीक्यू अलग से करना चाहते हैं, यानी चैप्टर वाइज, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। प्लेलिस्ट में जाइए, आप चेक कीजिए, बारह वीडियो लगभग अपलोड है सभी पाठ का, तो आप वहां से चैप्टर वाइज भी एमसीक्यू कर सकते हैं। ओके, यानी पाठ को पढ़िए और उसका एमसीक्यू कर लीजिए। भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? तो ये क्वेश्चन हमको लग रहा है कि पिछले मॉडल पेपर में भी आया था और इसका प्रश्न था चौदह अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे में। ओके, आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। सभ्यता का हर स्तर क्या नहीं होता है? धर्मयुद्ध, कर्मयुद्ध, वर्ग युद्ध या द्वंद्व युद्ध? तो कौन नहीं होता है? वर्ग युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, नगरी लिपि शीर्षक पाठ किस पुस्तक से लिया गया है? अक्षरों की कहानी, भारतीय लिपियों की कहानी, अक्षर कथा या इनमें से कोई नहीं। देखिए क्वेश्चन एकदम इजी आता है, तो अभी तक आप हमारे सेशन को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो कल से संस्कृत का तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, भारतीय लिपियों की कहानी। मैं तो यही कहता हूँ कि कहानी को पढ़िए और हमारे चैनल पे आके प्रैक्टिस कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसूलन बाई क्या थी? नर्तकी थी, गायिका थी कि कवित्री थी कि लेखिका थी? तो क्या थी? तो गायिका थी। एकदम इजी क्वेश्चन, एकदम ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में आने वाले हैं। सत्य के साथ मेरा प्रयोग, इसको इंग्लिश में कहा जाता है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, ये किसकी रचना है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर संपूर्णानंद की, महर्षि अरविंद की या महात्मा गांधी की? सत्य के साथ मेरा प्रयोग महात्मा गांधी का एक बहुत बड़ा फेमस जीवनी है जो इन्हीं के आधारित है, इन्हीं के जीवन पे आधारित है। तो ये बहुत फेमस है और ये हर बार परीक्षा में पूछता है, तो इस बार भी चांस है, आप लोग पढ़ के जरूर जाइएगा। नहीं, आइए, मछली कहानी शीर्षक विनोद कुमार शुक्ल के किस कहानी संग्रह से ली गई है? पेड़ पर कमरा, महाविद्यालय, मानसरोवर या कोठारी की बात? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महाविद्यालय। अगला क्वेश्चन है, सेन साहब अपने पुत्र को क्या बनाना चाहते थे? बिजनेसमैन या इंजीनियर, बी वकील, सी प्रोफेसर या डॉक्टर? तो सेन साहब भाई क्या बनाना चाहते थे? तो बिजनेसमैन या इंजीनियर। इन सभी भी पाठ का अलग से एमसीक्यू अपलोड है। मैं आपसे विनती करता हूं कि आप समय निकाल के सभी मॉडल पेपर को देख लीजिए। नवंश विद्या का संबंध किससे है? वनस्पति विज्ञान से, प्राणी विज्ञान से, मानव विज्ञान से या अंतरिक्ष विज्ञान से? अंतरिक्ष विज्ञान समझ ही रहे हैं।
तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाए हो जाएगा मानव विज्ञान से। अगला क्वेश्चन, पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था? इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर या पटना? तो कहाँ हुआ था? लखनऊ में। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है तो घबराना बिल्कुल नहीं है। ला शत्रुज क्या है? इमारत है, पर्वत है, ईसाई मठ है या मेरा शत्रु? तो ला शत्रुज जो है वो एक ईसाई मठ था। ओके, ईसाई मठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अज्ञेय का जन्म किस प्रदेश में हुआ था? अज्ञेय का पूरा नाम पिछले मॉडल पेपर में मैंने बताया था, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? यूपी यानी उत्तर प्रदेश। ओके, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? लुधियाना, राजस्थान, नाना साहब में या गुजरात में? तो कहाँ हुआ था? नाना नानकाना साहब में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, रसखान किस काल के कवि थे? आदिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल या भक्ति काल? एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल आपको घबराना नहीं है। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भक्ति काल। आइए अगला क्वेश्चन, स्वदेशी शीर्षक पाठ्य पुस्तक में संकलित कविता किस छंद में है? चौपाई में है, दोहा में है, सोरठ में है या छप्पे में है? तो किसमें है भाई? दोहा में। Okay, next question, Sujan Sagar किसकी कृति है? ठीक है, मतीराम की है, धनानंद की है, देव की है या केशव दास की है? तो किसका है भाई? धनानंद का। ओके, याद रखना है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपको याद कर लेना है नोट करके। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, दिनकर ने जनतंत्र का जन्म शीर्षक कविता में दुग्धमुही शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो ये किसके लिए किया था? तो हमको तो लग रहा है कि अगर आप थोड़ा सा भी पढ़े होंगे तो आपको ये आइडिया मिल गया होगा, ये जनता के लिए उन्होंने दुग्ध मुही शब्द का प्रयोग किया था। हमारी नींद शीर्षक कविता, ठीक है, कहानी का सेगमेंट खत्म हो गया। अब हम लोग एंट्री कर गए हैं किसमें? कविता वाले में। तीन सेगमेंट में आपका पेपर बटा होगा, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, कहानी, कविता और व्याकरण। हमारा नींद शीर्षक कविता किस काव्य संग्रह से लिया गया है? दुष्चक्र से, इसी दुनिया में, गलत पट्टे की चिट्ठी या डी मन विहंगम? तो आपका सही जवाब हो जाएगा दुष्चक्र में सृष्टा। सृष्टा जो शब्द है वो सृष्टि से लिया गया है। गलत पते की चिट्ठी किस विधा की कृति है? उपन्यास, काव्य संकलन, निबंध या कहानी? सही जवाब है काव्य संकलन। ओके, नेक्स्ट, कवि के आदेशों में कौन था, सॉरी अंदेशों में कौन था? एक जानी दुश्मन, एक नेता, एक सन्यासी या एक दोस्त? तो कौन था? एक जानी दुश्मन। एक जानी दुश्मन फिल्म भी था, एक पुराना वाला था, एक नया वाला था। नया वाला में वो था नाग बन जाता था अक्षय कुमार कभी कभी। नेक्स्ट, भारत माता शीर्षक प्रगीत पंत के किस काव्य संकलन से लिया गया है? गुंजन, ग्राम्या, युगवाणी या युगांत? तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ग्राम्य। ठीक है, ग्राम्य या। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन, जीवनानंद दास किस भाषा के कवि थे? हिंदी, उड़िया, बांग्ला या मराठी? तो ये तो हमको लग रहा है कि एकदम इजी था, ये बांग्ला के कवि थे। डायरेक्ट कविता अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा उस पर आधारित प्रश्न है, इससे क्वेश्चन अब आसान क्या हो सकता है? हमको मेरे हिसाब से तो नहीं हो सकता है। पाठ्य पुस्तक में संकलित रिल के की कविता किस भाव की है? श्रृंगार, वीर, भक्ति या अद्भुत? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भक्ति। देखिए आप अगर सभी क्वेश्चंस को अच्छे से कर रहे हैं तो आपका 99% क्वेश्चन यहाँ से लड़ जाएगा, यानी ओवरऑल 100% कह सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, च का उच्चारण स्थान क्या है? कंठ, तालु, दंत या मूर्ध? मूर्ध मतलब मुख से। ओके, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तालु। कंठ, तालु, दंत, जिह्वा, ओष्ठ। मुझसे चला नहीं जाता वाच्य है कैसा? कृतिवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, इनमें से कोई नहीं। तो ये है भाव। ठीक है, मुझसे चला नहीं जा रहा है, ये मेरा भाव है। ओके, निम्नांकित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ठीक है, स्त्रीलिंग शब्द दो तरह के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। और वचन पूछ दे तो हिंदी में एक वचन और बहुवचन, लेकिन यही संस्कृत में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, तीन हो जाता है संस्कृत में, लेकिन हिंदी में वचन दो होते हैं, एक वचन और बहुवचन। तो प्रश्न नंबर सत्ताईस का सही जवाब हो जाएगा हिम्मत। हिम्मत जो शब्द है वो स्त्रीलिंग है, याद रखिएगा। सफल का भाववाचक संज्ञा है, तो सफल का सफलता, सीधे एकदम क्वेश्चन देखिए उड़ाइए, ऑप्शन सी। इससे इजी क्वेश्चन और क्या हो सकता है यार। तो लाइक अभी तक नहीं किए तो लाइक कीजिए। नेक्स्ट, आसमान में चिड़िया उड़ रही है, बहुवचन बताएं, क्या होगा? चिड़िया, आसमान, उड़ या में? तो क्या होगा? चिड़िया, ठीक है, ची ड़ी या में ऊपर चंद्र बिंदु। ओके, नेक्स्ट, यह शब्द में कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक, संबंधवाचक, निश्चयवाचक या अनिश्चयवाचक?
तो कौन सा है? निश्चयवाचक। नेक्स्ट, परिवार का विशेष्य होता है पार्श्विक, पारिवारिक, पौराणिक या पार्थी। तो यार परिवार से बना हुआ शब्द एक ही तो दिख रहा है पारिवारिक, इसमें क्या इतना तीन पाँच करना है। ठीक है, लाइक सब्सक्राइब करना एकदम भूलना नहीं है। इतना हम आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, आप लोग थोड़ा सा के लिए उदास हमको कर देते हैं। निम्नांकित में सकर्मक क्रिया का उदाहरण कौन सा है? सकर्मक और अकर्मक दो तरह के क्रिया होते हैं, याद रखिएगा। जाना, रोना, चिल्लाना या कहना। तो राइट आंसर कहना। ओके, नेक्स्ट, काल के कितने भेद हैं? ये तो एकदम हमको लग रहा है कि पागल कर देगा क्वेश्चन। इससे आसान क्वेश्चन और क्या हो सकता है यार। दो तरह के काल होते हैं ना, ना तीन तरह के होते हैं। अच्छा, कौन कौन? वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल। ठीक है, तीन। आप लोग एकदम मन में बोलिए, हम सुन लेंगे। काल तीन तरह के होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। वाह वाह अवयव है कौन सा? आश्चर्यबोधक, शोक बोधक, स्वीकार बोधक या हर्ष बोधक। तो देखिए वाह वाह कब बोलते हैं? जब किसी के हर्ष मतलब उत्साह को बढ़ाते हैं। वाह वाह कितना मस्त छक्का मारा है तुम। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बच्ची के लिए कपड़े खरीदना है, इसमें से कौन सा कारक है? तो कारक कैसे पहचानते हैं? कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए को, यानी ऑप्शन सी। ओके, आप याद कर लीजिएगा कारक, कारक में विभक्ति याद एकदम कर लेना है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। इतना करने के बाद भी अगर आप क्वेश्चन छोड़ रहे हैं तो आप अपनी तैयारी को सही नहीं ले जा रहे हैं, क्योंकि जहां तक हो रहा है हम आपके लिए कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं समय समय पे। और के आपका दिन में बारह बजे के लमसम या शाम को छः बजे के लमसम वीडियो आ जाता है। पहले बारह बजे चेक कर लीजिएगा। By way by the way अगर कभी नेट इशू हो गया या कोई टेक्निकल इशू हो गया तो वीडियो शाम को छः बजे तक तो अपलोड हो ही जाता है। ओके, तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिएगा, इससे बेहतर सुझाव हम क्या दे सकते हैं। विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है? उज्ज्वल, रेखांकित, तथैव या दुष्कर्म। तो कौन सा है? विसर्ग संधि का उदाहरण है दुष्कर्म। नेक्स्ट, यथाशक्ति में कौन सा समास है भाई? तो समास याद रखिएगा, समास हुआ, संधि हुआ, ये सब पूछता है। तो राइट आंसर अव्ययी भाव। नेक्स्ट, छक्के छुड़ाना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो छक्के छुड़ाना मतलब हराना। इससे भी आसान क्वेश्चन कुछ धरती पे हो सकता है नहीं। तो सब्सक्राइब और लाइक करना है कि नहीं करना है देख लीजिए। नेक्स्ट, चालाक में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? ता, झोता, औता या अक। प्रत्यय मतलब पीछे, तो कौन सा है भाई? अरे चालाक में औक पीछे समझ में आ रहा है, औता इसमें कहाँ है कि औकता झौता कहाँ से लग जाएगा। पुष्प का पर्याय है, पर्याय मतलब उससे मिलता जुलता शब्द, सुमन, कलिका, अनिल या अनंग। तो कौन सा है? सुमन। नेक्स्ट, अपमान का विपरीतार्थक शब्द मतलब उल्टा शब्द, ठीक है, विपरीतार्थक का मतलब उल्टा शब्द। इज्जत, बेइज्जती, सम्मान या प्रतिष्ठा, तो अपमान का सम्मान होगा, प्रतिष्ठा थोड़ी होगा। नेक्स्ट, दिए गए शब्दों में कौन सा शब्द योग रूढ़ी शब्द है? ओके, योग रूढ़ी शब्द, त्रिनयन, विंध्याचल, लालिमा या कमल। तो right answer option A, Trinayan. Next, कलम शब्द का शुद्ध रूप कौन सा है? ठीक है, कैलाश, कलश, कलश या इनमें से कोई नहीं। ये दोनों उच्चारण में सेम है लेकिन इसमें जो स है वो अलग अलग है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, कलश। नेक्स्ट, दुर्गुण शब्द में कौन उपसर्ग है? उपसर्ग मतलब जो पहले इस्तेमाल हुआ है, प्रत्यय मतलब पीछे वाला। तो दुर्गुण में कौन सा इस्तेमाल हुआ है भाई? दुरा, ठीक है, दु र में नीचे हलंत। नेक्स्ट, मोहन विद्यालय जाता है, इस वाक्य में उद्देश्य कौन सा है? विद्यालय है, मोहन है, जाना है या इनमें से कोई नहीं। तो मोहन उद्देश्य है, ठीक है, याद रखिएगा। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट आप इंग्लिश में पढ़े होंगे। नेक्स्ट, जिसका जन्म दो बार होता है उसे क्या कहते हैं? सर्वज्ञ, अल्पज्ञ, द्विज या अज्ञ। तो द्विज, द्वि मतलब दो होता है, ऑलरेडी आपको पता है। सर्वज्ञ मतलब जो हर जगह मौजूद है, अल्पज्ञ कम जानता है उसे बोलते हैं। दो दे दिया है ऑप्शन में तो द्वि वाला खोजिए ना, ऑप्शन उड़ा दीजिए ऑप्शन सी। नेक्स्ट, नीचे दिए गए वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है, मतलब सही सही लिखा हुआ है। आप लोग पढ़िए और अंदाजा लगाइए कि कौन सा सही लिखा हुआ है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपने मुझ पर संदेह किया। नेक्स्ट, आंख के अंधे गांठ के पूरे, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? ठीक है, क्या होगा? मूर्ख धनवान। नेक्स्ट, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, एकदम आसानी से पढ़ते रहिए और मस्ती में अपनी हस्ती को बनाते रहिए। नेक्स्ट, कौन सा शब्द अविकारी का उदाहरण है? अविकारी और अविकारी दो शब्द पढ़े ही होंगे, तो पेड़, पर्वत, लड़का या अभी। अभी के अभी सिंघम, सिंघम में बोलता है कि अभी के अभी, तो अजय देवगन बुला देता है पूरा गाँव को, कहता है कि अब बता मैं अभी मारूं कि तुझे कभी मारूं। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा अभी, ठीक है, ये ऑप्शन यही था इसीलिए हम थोड़ा इस पे कमेंट ज़्यादा कर दिए। आइए आज का आखिरी क्वेश्चन, महादेव का समानार्थी शब्द नहीं है, ठीक है, याद देखना है यहाँ नहीं है। नीलकंठ बोलते ही हैं, शशि शेखर, चंद्रशेखर तो बोलते हैं, दामोदर नहीं बोलते हैं। दामोदर और लंबोदर गणेश जी को बोलते हैं। तो आपका सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन बी। पचास एमसीक्यू हमारा कंप्लीट हुआ, इसमें से आपने कितना सही किया है कमेंट में हमको जरूर बताइए। ओके, और कल से हम लोग करेंगे संस्कृत का मॉडल पेपर पाँच। हमारा पांच मॉडल पेपर आज इंग्लिश हिंदी का कंप्लीट हो गया। और मैं फिर से आपसे यही बोलूँगा कि अगर आपके मन में थोड़ा सा भी दया, इज्जत, करुणा है तो शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना है, तभी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिल पाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं कल से। आपका वीडियो का टाइमिंग बारह बजे है, याद रखिएगा। वीडियो का लिंक ऑलरेडी आपको पोस्ट कर दिया जाएगा, आप वहां से सभी को नोट कर लीजिए या याद कर लीजिए, जो भी आपको आसानी हो कर लीजिए। ओके, लेकिन पढ़िए, ठीक है, पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। ओके, तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।